अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गुड मॉर्निंग SafeCity के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान ताहिरा अली।
और मैं हूं ज़ुबैर शारिक।
कैसे हैं आप सब लोग? और ज़ुबैर आप कैसे हैं?
मैं बिल्कुल ठीक ठाक ताहिरा, आप कैसी हैं?
अल्लाह का शुक्र, अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा ज़ुबैर, मुझे आप बताएं कि क्या समझते हैं आप, आज मेरा कुछ दिल चाह रहा था एक टॉपिक डिस्कस करने के मॉर्निंग शो में कि अगर आपको ऐसा कैसा क्या लगता है आपको कि अगर इंसान हिम्मत करे तो कोई ऐसा काम है जो ना हो सके? क्योंकि सुबह मैं खबर पढ़ी थी कि एक बड़ी ही ज़बरदस्त खातून ने हिम्मत करते हुए ऐसा काम जो कि नहीं शायद हो सकता था, लेकिन उसने कहा, उसका मैं एक बयान पढ़ी थी कि बहुत ज़्यादा एफर्ट की, एफर्ट अगर आप करें तो आप वो काम कर सकते हैं। तो आप मुझे बताएं कि आपको क्या लगता है कि कोई भी ऐसा काम जो हम नहीं कर सकते अगर हम करना चाह रहे हों तो?
अंग्रेज़ी के अंदर दो लफ्ज़ इस्तेमाल होते हैं, persistence and perseverance. इसका मतलब होता है कि अगर आप किसी काम के लिए जुट जाएं, लग जाएं और उसमें लाख फेलियर्स के बाद भी हिम्मत ना हारें तो कुछ भी नामुमकिन नहीं है। वो काम आप कर लेते हैं, अचीव कर लेते हैं। क्योंकि हम अक्सर ये बात करते हैं कि हमारी बॉडी के अंदर, हमारे दिमाग में इतनी पोटेंशियल और इतनी सलाहियत मौजूद है कि अगर हम किसी काम के पीछे लग जाएं और गिव अप ना करें, the most important thing, give up ना करें, कि बेशक जितने फेलियर्स आ रहे हैं, जितनी मायूसियाँ आ रही हैं, कुछ भी नज़र नहीं आ रहा, ऐसा लग रहा है कि सब ब्लैक है आगे, मैं क्या करूं या क्या करूंगी, ख़त्म हो गई है, लेकिन फिर भी अगर आपने वो उम्मीद की किरण और उम्मीद का दामन नहीं छोड़ा तो वो चीज़ आप अचीव कर लेंगे।
बिल्कुल, लाइफ शायद ख़त्म हो गई है और अपॉर्चुनिटी सारी ख़त्म हो गई है।
इस पे बड़ी खूबसूरत कोटेशन भी है ना ताहिरा, आपको याद आ रही है?
हाँ बिल्कुल, कि कोई भी काम नामुमकिन नहीं होता अगर आप इसे करने की हिम्मत रखें। आपने बस हिम्मत रखनी है, हौसला नहीं हारना, तो आप कोई भी काम कर सकते हैं।
बिल्कुल।
इसी अच्छी बात पे चलेंगे अपने अगले सेगमेंट, अपना पहला सेगमेंट, उसकी तरफ आज के अखबारात से। तो पहली क्या खबर ज़ुबैर आज हमारे नाज़रीन से आप शेयर करेंगे?
पहली खबर यह है कि Punjab Safe Cities Authority में एएसपी हजरात ने दौरा किया है और एएसपी हजरात का ये 15 कॉमन बैच है और इन्होंने मुख्तलिफ़ चीज़ें जो Punjab Safe City Authority में नई चीज़ें जो लॉन्च हो रही हैं और इस तरह से पंजाब के इनिशिएटिव के तहत virtual women police station launch किया गया, वुमेन सेफ्टी ऐप हमारी पहले ऑलरेडी लॉन्च थी और उसके बाद क्राइम स्टॉपर सर्विस, ये तमाम चीज़ें लॉन्च हुई और उसके बाद इसके
मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स हैं, नए इनिशिएटिव्स हैं, बिल्कुल पैनिक बटन्स हैं, फ्री वाईफाई सर्विस है, बिल्कुल।
बारे में मज़ीद आगाही उन एएसपी हजरात को दी गई। 50 पैनिक बटन्स और 50वें कॉमन के तहत आए थे, ये 50वां कॉमन उनका बैच था।
ये एएसपीस का 50वें कॉमन के तहत ये लोग बिल्कुल
और उसके बाद 19 ट्रैफिक AI के थ्रू जो हम वायलेशंस पे इम्प्लीमेंट करेंगे, ट्रैक डाउन करेंगे, उसके बारे में एएसपी हजरात को बताया गया।
क्रैक डाउन कर रहे हैं।
पुकार 15 की वर्किंग बताई गई, DCC के बारे में, डिस्पैच कंट्रोल सेंटर के बारे में बताया गया, हमारा OMC department है उसके बारे में बताया गया, पैनिक बटन्स किस तरह से काम करेंगे, किन किन मकामात पे लगाए जा रहे हैं, फ्री वाईफाई सर्विस कहाँ दी जा रही है, किन किन मकामात पे, इसका मकसद क्या है, इस तमाम बारे ASP हजरात को ब्रीफिंग दी गई ताहिरा, तफसीली ब्रीफिंग दी गई।
तफसीली ब्रीफिंग दी गई बिल्कुल, ताकि उनको पता चले कि क्या क्या टेक्नोलॉजीज़ का इस्तेमाल हो रहा है और जब वो फील्ड में कदम रखें और अपनी कमांड संभालें अपनी पोजीशन की, तो फिर वो उससे बेहतर तरीके से टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए बेहतर स्ट्रेटजीज़ बना सकें।
बिल्कुल उनको अवेयर करने के लिए, क्योंकि अगर वो अवेयर नहीं होंगे इस नई टेक्नोलॉजी से, ये नए इनिशिएटिव से, तो फिर वो उस चीज़ को इम्प्लीमेंट नहीं करवा सकेंगे अपनी सराउंडिंग पे।
बिल्कुल
तो ताहिरा, हमारी अगली खबर क्या है?
हाँ, जिस तरह करना चाहिए। और अगली खबर है, हम Punjab Safe Cities Authority की कुछ स्टैट्स आपसे शेयर करेंगे और स्टैट्स शेयर करने का पर्पस भी यही है कि आपको पता चले कि कानून नाफिज़ करने वाले अदारे आपके लिए किस तरह से 24/7 और हर वक्त आपके लिए मौजूद हैं और आपका कोऑपरेशन भी बहुत ज़रूरी है। यहाँ आपको बताती चलूँ कि पंजाब भर से, लाहौर समेत पंजाब भर से कितनी 15 पे कॉल्स मौसूल हुई हैं, तो ज़ुबैर 85,998 कॉल्स 15 पे कल 24 घंटे में मौसूल हुई हैं और इसमें काफ़ी बड़ी तादाद होती है हमेशा से गैर ज़रूरी कॉल्स की, गो कि इसमें काफ़ी फ़र्क पड़ चुका है, लेकिन उसके बावजूद अभी भी आप अपने अपने जान छुड़वाने के लिए, जिसे कहा जाए ना, ख़वातीन अक्सर जान छुड़वाने के लिए अपने बच्चों को दे देती हैं, फ़ोन दे देती हैं कि चलो जी आप फ़ोन ले लें, और फिर बच्चा क्या करता है, 15 दबा देता है। तो आपने इस चीज़ को अवॉइड करना है, बच्चों को 15 की अहमियत के हवाले से बताना है। और इसी के साथ साथ हम हमेशा हमारे जो 24/7 वर्चुअल पेट्रोलिंग अफसरान हैं जो हमारे मॉनिटरिंग सेंटर में मौजूद हैं, वहाँ से जो मशकूक सरगर्मियों की हमेशा से निशानदेही करते हैं, तो 1077 यानी कि 1077 मशकूक सस्पिशियस जो सरगर्मियाँ हैं उनकी निशानदेही की गई।
बिल्कुल,
और इसी के साथ साथ जी 5108 शहरियों को जो मदद चाहिए थी वो भी प्रोवाइड की गई। कल हमारी जो वुमेन सेफ्टी ऐप है ख़वातीन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए PunjabPolice और पंजाब Safe Cities Authority की मुश्तरका काविश है, तो वुमेन सेफ्टी ऐप की मदद से 31 ख़वातीन को इन्फॉर्मेशन के साथ साथ मदद भी फराहम की गई। और इसी के साथ साथ जो हमारा इलेक्ट्रॉनिक डाटा एनालिसिस सेंटर है, जहाँ पर कोई भी शहरी आके अपनी किसी भी खुदा न खास्ता जो भी उसका हादसा हो उसका प्लेबैक चेक कर सकता है, हमारे कैमरास का प्लेबैक चेक कर सकता है। तो वो कल जी 27 केसेस में इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर्स के साथ उन शहरियों को मदद फराहम की गई, उनको प्लेबैक दिखाया गया। तो आपने भी ताउन करना है, गैर ज़रूरी कॉल्स को अवॉइड करना है, सिर्फ ज़रूरत के तहत 15 का इस्तेमाल करना है।
ये हम बार बार डेली बेसिस पे अपने प्लेटफॉर्म से यही कहते आ रहे हैं कि ज़रूरत के तहत 15 का इस्तेमाल करें, गैर ज़रूरी कॉल मत करें, क्योंकि गैर ज़रूरी कॉल से किसी भी शख्स की हक तलफ़ी होती है और अगर आप गैर ज़रूरी कॉल करते रहेंगे और बाज़ नहीं आएंगे बार बार तंबीह करने पर भी, तो फिर पुलिस अपनी गिरफ्त मजबूत करना जानती है और जहाँ जज़ा है वहाँ सज़ा का निज़ाम भी मौजूद है।
बिल्कुल बिल्कुल
तो इसके साथ अगली खबर हम देते चलें कि PunjabPolice ताहिरा बहुत सारी चीज़ों के अंदर, बहुत सारे मामलात के अंदर अपने एम्प्लॉयज़ का ख्याल रखता है, चाहे वो वेलफेयर के मामलात हों, उनके मेडिकल के मामलात हों, रिहाइश के मामलात हों, इसके साथ साथ उनकी स्पोर्ट्स, उनकी हेल्थ का भी बहुत ज़्यादा ख्याल रखता है।
बिल्कुल,
तो इसी मामले में, इसी चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए PunjabPolice के अंदर एक क्रिकेट टूर्नामेंट जो है मुनक्किद करवाया गया।
क्योंकि हमारी PunjabPolice की क्रिकेट टीम भी तो है ना, बिल्कुल
क्रिकेट टीम भी मौजूद है, एक टूर्नामेंट उनका मुनक्किद करवाया गया। PunjabPolice क्रिकेट टीम के एजाज़ में तकरीब हुई और पुलिस क्रिकेट टीम के खिलाड़ियों, कोचेज़ और मैच ऑफिशियल्स की उसमें शिरकत की गई और जिन जिन टीम्स ने
अच्छा परफॉर्म किया होगा,
अच्छा परफॉर्म किया था, फतूहात समेटी थी, उनको मेडल से भी नवाजा गया। तो ये ऐसे इनिशिएटिव PunjabPolice अक्सर लेती रहती है अपने एम्प्लॉयज़ के लिए, हौसला अफजाई होती है।
क्योंकि इससे हौसला अफजाई होती है ना। बिल्कुल,
और स्पोर्ट्स की एक्टिविटी की जहाँ तक बात करें तो इससे ज़्यादा बेहतरीन एक्टिविटी आपके जिस्म को हेल्दी रखने के लिए, एक्टिव रखने के लिए कोई और हो नहीं सकती।
तो आप भी जो भी खेल आपको पसंद है, स्पोर्ट्स आपको पसंद है, उसको ज़रूर परफॉर्म, जो भी आपको टाइम मिले, जितना भी टाइम मिले, फिजिकल एक्टिविटी ज़रूर किया करें।
ज़रूर किया करें।
हर वक्त बैठे रहना भी आपकी हेल्थ के लिए अच्छा नहीं होता।
तो हमारी
आगे चलेंगे, एक बहुत ही खूबसूरत एक इनिशिएटिव है उन लोगों के लिए जो हमेशा सियाहत के हवाले से कोई ना कोई ऐसी ख़बरों के इंतज़ार में होते हैं।
हम्म
तो सियाहत के फ़रोग़ के लिए पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन का बड़ा ही एक ज़बरदस्त इनिशिएटिव वो ये है कि जी UAE से स्कर्दू की परवाज़ का ज़ुबैर आगाज़ कर दिया गया है डायरेक्ट, और बजाय इसके कि आप लाहौर आएँ या कराची आएँ, इस्लामाबाद आएँ, then वहाँ से ट्रैवल करें स्कर्दू, तो आपकी डायरेक्ट फ़्लाइट होगी और इससे सियाहत को बड़ा फ़रोग़ मिलेगा। क्योंकि आपको पता है कि पाकिस्तान इतना खूबसूरत मुल्क है और इसमें सारे के सारे मौसम मौजूद हैं, ब्यूटी है, सर्द मकामात भी हैं, गर्म मकामात भी हैं, तो लोग बहुत पसंद करते हैं पाकिस्तान आना और यहाँ के सियाही मकामात का विज़िट करना। इससे हमारी सियाहत को बहुत फ़रोग़ मिलेगा। तो ये बड़ी अच्छी चीज़ है। इसी के साथ साथ इस्लामाबाद से चित्राल की फ़्लाइट का भी आगाज़ कर दिया गया है।
अच्छा।
तो ये दो नई फ़्लाइट्स हैं कि इस्लामाबाद से अगर चित्राल जाना है तो आप डायरेक्ट जा सकते हैं, और UAE यानी मुत्तहिदा अरब अमारात से अगर आप डायरेक्ट स्कर्दू आना चाहते हैं तो अब आप वो भी आ सकते हैं। आपको सेंटर में कहीं और उतर के दोबारा से नई फ़्लाइट नहीं लेनी पड़ेगी। तो ये बड़ी अच्छी खबर है, इसका आगाज़ हो रहा है। 18 मई से एक फ़्लाइट का आगाज़ हो रहा है और एक 3 मई से फ़्लाइट का आगाज़ हो रहा है। इस हवाले से पूरा शेड्यूल बन गया हुआ है। तो अब आप लोग ट्रैवल करें, एंजॉय करें और घूमें फिरें, अपनी सेहत का ज़रूर ख्याल रखिएगा। अगली कौन सी खबर है आपके पास?
अगली खबर हमारे पास ये है कि जिस तरह टेक्नोलॉजी वास्ट होती जा रही है, जिस तरह टेक्नोलॉजी ग्रो कर रही है, उस तरह छोटी छोटी चीज़ों के अंदर अब शफाफियत का निज़ाम, ट्रांसपेरेंसी का निज़ाम, उसको मद्देनज़र रखते हुए मामलात आगे बढ़ रहे हैं।
ग्रो कर रही है, बिल्कुल।
इसी हवाले से मैं आपको ख़बर देता चलूँ कि इंटरमीडिएट इम्तिहानात में इम्तिहानी मराकज़ में कैमरे लगा दिए गए हैं और उसके साथ साथ सूबाई वज़ीर, हाँ, एग्ज़ाम्स होते हैं, कैमरे नस्ब कर दिए गए हैं और सूबाई वज़ीर तालीम का ये कहना है कि इससे इम्तिहानात की शफाफियत बरकरार रहेगी और बरकरार रखने में मदद मिलेगी।
इंटरमीडिएट का जो एग्जाम्स हो रहे हैं ना, फाइनल एग्जाम्स हो रहे हैं, बिल्कुल।
और लाहौर समेत दीगर अज़ला के 823 इम्तिहानी मराकज़ को हसास करार दिया है जहाँ पर ये कैमरे नस्ब किए गए हैं। और इसके साथ साथ उन्होंने ये कहा है कि अगर कोई भी बच्चा चीट करता हुआ पकड़ा गया या इससे कैमरे की मदद से, वो कहता है ना कि मैंने चीटिंग नहीं की, या आप मुझ पे गलत इल्ज़ाम लगा रहे हैं, या मुझ पे झूठा इल्ज़ाम लगा रहे हैं, मुझ पे मेरे साथ पर्सनल हो रहे हैं, मेरी आपसे क्या लड़ाई क्या दुश्मनी है, तो फिर उसको उस कैमरे की मदद से दिखाया जाएगा कि हम सही बोल रहे हैं या गलत बोल रहे हैं।
हाँ, हमेशा पर्सनल हो रहे हैं आप, बिल्कुल।
तो बच्चे जितने भी हैं वो अलर्ट रहें, अपनी मेहनत के तहत पेपर करें और अपनी मेहनत के बल पर कामयाब हों।
वो बूटियों पे आप ज़्यादा तवज्जो ना दें और ख़ुद पढ़ें।
नहीं बोटियों पे तवज्जो ना दें किसी भी किस्म की, खुद पढ़ें। और अगर तो आप पकड़े गए, क्योंकि अब कैमरे लग चुके हैं, तो फिर आप इनकार नहीं कर सकते, तो आपका जो तालीमी करियर है वो उस पर ठीक ठाक उसका ख़राब होने का खदशा हो सकता है और आपके आने वाली ज़िंदगी ख़राब हो सकती है।
बिल्कुल।
तो आपने यहाँ पे अब बहुत मोहतात रहना है।
अगली खबर है जी, जैसे आज हम सियाहत के हवाले से बात करें, पहले खबर आपको दी, दूसरी खबर भी उन लोगों के लिए जो वैसे ही घूमने फिरने के बहुत शौकीन हैं, स्पेशली बच्चे। और आपको पता है कि सफारी पे काम चल रहा था 4 माह से, कुछ उस पर जदीद चीज़ें मतलब टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करते हुए उसको मज़ीद बेहतर बनाया जा रहा था, तो वो अब काम कंप्लीट हो चुका है।
बेहतर बनाया जा रहा था।
अब प्रॉपर तरीके से सफारी ज़ू को खोल दिया गया है आने वाले लोगों के लिए, सियाहों के लिए, और उसका रश देखा जा रहा है। बच्चे, आपको पता है कि वहाँ पे जानवर बहुत ज़्यादा होते हैं, हाथी और इस तरह से बच्चे बहुत पसंद करते हैं ज़ू जाना, और स्पेशली जब वीकेंड होता है तो बच्चों की अक्सर ये ज़िद होती है, हमारे घरों में भी बच्चों की ये ज़िद होती है कि हमें ज़ू लेके जाएँ आप।
ख्वाहिश होती है कि हम ज़ू लेके जाएं, हम मुख्तलिफ जानवर देखें, अपने पसंद के जानवर देखें, पसंद के जानवर देख के हम उसको एंजॉय करें, महजूज़ हों एनवायरनमेंट को मद्देनज़र रखते हुए।
बिल्कुल
बता रहा ये खबर आप शेयर करी थी, मज़ीद इसमें डिटेलिंग क्या है?
बिल्कुल जी, और इसको जो बंद किया गया था इसको दोबारा से ओपन कर दिया गया है ताकि बच्चे जाएं, उसको एंजॉय करें। और मुस्तकबिल में यहाँ हाथी भी एक नया आ रहा है और इसके अलावा राइनो, ज़राफ़ा सफारी का हिस्सा बनने जा रहे हैं, तो बच्चे बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होंगे कि अब उनको अच्छे से जानवर, जो भी आपका फेवरेट जानवर होता है, बच्चा वहाँ जाता है और एंजॉय करता है।
बिल्कुल।
तो जी आप जाएँ और एंजॉय करें, और बच्चों के लिए वक्त ज़रूर निकालें, ये बहुत ज़रूरी है।
और मैं ये एक चीज़ ऐड करता चलूँ इसके में कि 242 एकड़ का रकबा था जिसको उम्दा अंदाज में अवाम की तफरीह को मद्देनज़र रखते हुए बनाया गया है।
बिल्कुल
तो ज़रूर जाएँ यहाँ, एंजॉय करें, अपने बच्चों को लेके जाएँ। और बच्चे तो एंजॉयमेंट मांगते हैं, पढ़ाई पे तवज्जो भी साथ साथ, लेकिन बच्चों के लिए तफरीह भी बहुत ज़रूरी है। तो हमारी अगली खबर क्या है ताहिरा?
बिल्कुल। अगली खबर है हमारी जी कि इसराइल के हवाले से हम शेयर करेंगे। इसराइल में जो भी आपको पता है कि फ़लस्तीन में जो सिचुएशन चल रही है और आए रोज़ वक्त के साथ ये 24 आवर की हम बात करें, गुज़िश्ता 24 घंटे की बात करें तो मज़ीद 79 फ़लस्तीनी शहीद हो गए हैं और अब तो ज़िंदा दफनाया जा रहा है। ये भी एक देखने को चीज़ मिली है कि पिछले दिनों कुछ दिनों से खबर चल रही है कि ज़िंदा फ़लस्तीनियों को दफना दिया जा रहा है। बहुत ही तशवीशनाक सिचुएशन है। ओवरऑल मोर देन 34,000 अफराद जो फ़लस्तीन के हैं, जिनमें बड़ी तादाद बच्चों और ख़वातीन की हैं, वो शहीद हो चुके हैं। फिर से वही दुआ, खुदा का वास्ता है इस हवाले से जितने तमाम हमारे जो कानून नाफिज़ करने वाले अदारे हैं, अक़वाम मुत्तहिदा है, उनसे हमारी रिक्वेस्ट है कि इस मसले का कोई हल निकाला जाए। तो ये था जी हमारा आज का पहला सेगमेंट। उम्मीद करते हैं कि आपको अच्छी खबरें सुनने को मिली, स्पेशली सियाहत के हवाले से जो लोगों का इंतज़ार होता है, घूमने फिरने के जो शौकीन लोग हैं उनके लिए बच्चों को लेके जाएं ज़ू में, एंजॉय करें, अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अब लेते हैं छोटी सी ब्रेक, आपने रहना है हमारे साथ।
Stay with us.
अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गुड मॉर्निंग SafeCity में एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। अब हम अपने सेकंड सेगमेंट में मौजूद हैं और इस सेगमेंट में हम ट्रैफिक के हवाले से बात करेंगे कि ट्रैफिक में Artificial Intelligence का कितना रोल है। SafeCitiesAuthority ने भी Artificial Intelligence में बहुत ज़्यादा अहम किरदार अदा किया है, क्योंकि अब दौर है टेक्नोलॉजी का और जदीद से जदीद टेक्नोलॉजी ही जराइम पेशा अनासर की रोकथाम के लिए बहुत मददगार साबित हो रही है। तो इसी हवाले से हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं ये SSP traffic headquarter हैं पंजाब और इनका नाम है सैयद ग़ज़नफ़र अली शाह साहब। आइए इनसे पूछते हैं कि ट्रैफिक की क्या पेचीदगियां हैं, क्या किन किन वायलेशंस पे मज़ीद काम किया जा रहा है और Artificial Intelligence का क्या रोल है इसके अंदर। तो सर को खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम sir.
जी वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया।
Sir, first of all a very warm welcome to our show. Sir, आप वक्त निकाल लेते हैं हमारे लिए, <laughs> हम बहुत मशकूर हैं सर आपके लिए।
Thank you very much, my pleasure. Thank you.
अच्छा सर, जैसे अभी इंट्रोडक्शन में ज़ुबैर जिक्र कर रहे थे कि जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज़ हैं, स्पेशली AI base, और इनका बड़ा अहम किरदार है इस वक्त जराइम की रोकथाम में, क्योंकि दौर ही टेक्नोलॉजी का है, तो जो ये रिवायती पुलिसिंग है उसका दौर अब ख़त्म होता जा रहा है। तो आप क्या समझते हैं कि जो नई टेक्नोलॉजीज़ हैं ट्रैफिक के सिस्टम में कैसे बेहतरी ला सकती हैं?
जी बिल्कुल, आपने सही कहा कि पुलिसिंग के जितने भी फंक्शंस हैं उन सब के अंदर ही टेक्नोलॉजी का जो अमल दरामद है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गया है और उसके बगैर जो है वो अब इफ़ेक्टिवली पुलिसिंग के फंक्शंस को परफॉर्म करना शायद मुमकिन भी नहीं रहा।
बिल्कुल
स्पेशली जब हम लाहौर जैसे बड़े शहर को देखते हैं तो हम देखते हैं कि यहाँ पे जितना ज़्यादा वॉल्यूम ऑफ ट्रैफिक हो गया है, अगर हम सिर्फ इसको अपने जो ह्यूमन रिसोर्स है उसकी मदद से रेगुलेट करने की कोशिश करें तो that would be a very uphill task। तो टेक्नोलॉजी की मदद हम ले रहे हैं इसके अंदर, और Artificial Intelligence system जितना भी है उसके अंदर ख़ास तौर पे पंजाब SafeCitiesAuthority इसके अंदर बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हमारे लिए साबित हो रहा है कि जो CM Punjab का विजन है कि ट्रैफिक मैनेजमेंट को हमने टर्न अराउंड करना है पूरे पंजाब में और ख़ास तौर पे इसके बड़े शहरों में। इसका आगाज़ जो है वो बाकायदा तौर पे हमने लाहौर से कर दिया है और Artificial Intelligence की बुनियाद पे ट्रैफिक रेगुलेशन के लिए हम बहुत ज़्यादा जो है वो इंटरवेंशंस ऑलरेडी हमने स्टार्ट कर दी हैं।
सही।
सर, ये बताएं मुझे सर कि ट्रैफिक की खिलाफ वर्जियों में सबसे ज़्यादा रिपोर्ट होने वाली सर कौन सी वायलेशंस हैं?
जी, इसमें डिफरेंट वायलेशंस हैं और ख़ास तौर पे अगर हम इसकी बात करें कि AI based जो है वो कौन सी वायलेशंस हैं जिनको हम ट्रैक कर सकते हैं, तो इस वक्त तकरीबन 19 ऐसी वायलेशंस हैं ट्रैफिक से रिलेटेड कि जो हम जो है वो AI की बुनियाद के ऊपर जिनको डिटेक्ट भी किया जा रहा है और उनके ख़िलाफ़ इन्फोर्समेंट एक्शन भी किया जा रहा है। चूँकि बुनियादी तौर पे ये कैमरे की बुनियाद पे सारा बेस्ड है, तो इसके अंदर एक तो जो हमारे ट्रैफिक सिग्नल्स हैं उनकी अगर वायलेशन आप जिसको हम इशारा तोड़ना कहते हैं वो करते हैं, वो उसमें शामिल है।
जी सर।
सीट बेल्ट आपने नहीं पहनी हुई, ड्राइविंग करते हुए आप मोबाइल का इस्तेमाल कर रहे हैं, एक मोटरसाइकिल के ऊपर अगर दो लोग अलाउड हैं उसके ऊपर तीन बैठे हुए हैं, अगर जो है वो रात को आप ट्रैवल कर रहे हैं और आपकी गाड़ी के जो है वो लाइट्स ठीक नहीं हैं, आप गलत टर्न लेते हैं, आप लेन लाइन की जो है वो पाबंदी नहीं करते, इस तरह की जो है वो टोटल 19 जो है वो ऐसी violations हैं कि जो रिपोर्ट होती हैं। लेकिन ख़ास तौर पे जिनके ऊपर इस वक्त हमारा बहुत ज़्यादा फोकस है, वो एक तो मोटरसाइकिल के ऊपर हेलमेट का इस्तेमाल है, क्योंकि इसका डायरेक्ट ताल्लुक जो है वो जो हमारे मोटरसाइकिलिस्ट हैं उनकी जान के साथ है। क्योंकि अगर जो है वो कोई हादसा पेश आता है जिसके अंदर आपने अगर हेलमेट नहीं पहना हुआ तो उस सिलसिले में हेड इंजरी बहुत ज़्यादा होती है, जिसकी वजह से डेथ्स और कैजुअलिटीज़ भी बहुत ज़्यादा होती हैं। तो हम बुनियादी तौर पे AI के साथ जो भी इंटरवेंशंस कर रहे हैं, उसका मकसद ये है कि जो हमारे कम्यूटर्स हैं, चाहे वो मोटरसाइकिल पे हों, गाड़ियों पे हों, उनकी अपनी जान की हिफाजत और जो बाकी रोड यूज़र्स हैं उनके लिए जो है वो महफूज सफ़र को यकीनी बनाना।
अच्छा सर, ये भी हम देख रहे थे कि ये सेफ्टी वायर्स का भी बहुत एक अच्छा एक इनिशिएटिव लिया गया और उस पर काफ़ी ज़्यादा मुहिम भी चलाई गई। उस हवाले से बताएं, क्या समझते हैं कि सेफ्टी वायर अगर बाइक पे लगा ली जाए तो कितनी हेल्पफुल होती है ये वाकई में? अगर कोई धाती डोर या कोई इस तरह का कोई वाक़या हो तो वो आप उससे बच सकते हैं, ये कितनी हेल्पफुल है और इस पर क्या कहना चाहेंगे?
जी, ये काफ़ी ज़्यादा इफ़ेक्टिव है और इसके हवाले से बाकायदा तौर पे आपने देखा होगा कि जो है वो वज़ीर आला पंजाब चूँकि बहुत ज़्यादा जो है वो पब्लिक के वेलफेयर के जितने भी काम हैं उनमें इंटरेस्ट लेती हैं, तो स्पेशली उन्होंने आबशार का जो हमारा वो एक सेंटर है वहाँ पे जाके ख़ुद से जो है वो मोटरसाइकिल्स के ऊपर वो सेफ्टी वायर लगा के उसका आगाज़ किया।
डिस्ट्रीब्यूट भी किया उनको, बिल्कुल।
उसके बाद से लेके अब तक हम तकरीबन जो है वो कुछ 2 लाख के करीब जो मोटरसाइकिल्स हैं उनके ऊपर फ्री सेफ्टी वायर्स जो हैं वो traffic police की तरफ से पूरे पंजाब के अंदर हम इंस्टॉल करवा चुके हैं। और उसके बाद एक वाज़ेह कमी भी आई है कि उसके बाद अभी तक अल्लाह का शुक्र है कि कोई ऐसा इंसिडेंट जो है जिसके अंदर कोई केमिकल डोर से किसी को शहरी के ज़ख्मी होने का वाक़या रिपोर्ट नहीं हुआ। तो ये बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है, ये ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इस्तेमाल करना चाहिए, ये उनकी अपनी सेफ्टी के लिए।
Sir, Punjab Safe City Authority's artificial intelligence system, sir ये किस हद तक मददगार साबित हो रहा है traffic violations की रोकथाम के लिए या ट्रैफिक के निज़ाम को बेहतर बनाने के लिए? सर, इसके बारे में आपके क्या व्यूज़ हैं?
हाँ जी, ये बहुत ज़्यादा मददगार साबित हो रहा है, इसमें कोई शक नहीं है। उसकी वजह ये है कि ये देखें कि वैसे तो हमारी आदत ये है एज़ अ सिटीज़न कि हम ये देखते हैं कि अगर तो कोई पुलिस वाला या कोई ऐसा बंदा खड़ा है और हमें देख रहा है तो हम कानून की पाबंदी और एहतराम ज़्यादा करते हैं। लेकिन जब हमें लगता है जी कि अभी रात का टाइम है और कोई बंदा इस वक्त जो है वो ट्रैफिक का नहीं खड़ा हुआ, तो सिग्नल्स तोड़ना और इस तरह की हम करते हैं चीज़ें। कैमरे की खूबी ये है कि वो ना तो थकता है और ना ही वो इग्नोर करता है, ना ही वो खुशगपियों के अंदर मसरूफ़ होता है, तो कैमरा मुसलसल
ना किसी अपने किसी अजीज़ को छोड़ देता है, और हम अक्सर ये गिला करते हैं ना कि अपने चाहने वालों को छोड़ दिया, मुझे क्यों पकड़ लिया, तो ऐसा भी नहीं होगा।
ऐसे ही ऐसे ही ऐसे ही है, ऐसे ही है। तो वो कैमरा चूँकि 24/7 काम कर रहा होता है, तो वो कैमरे की आंख जब मुसलसल देख रही होती है तो उसके अंदर शहरियों के अंदर जो इस बात का एक एहसास है जी कि जो है वो अगर हम कोई वायलेशन करेंगे तो उसके नतीजे में हमारा जो है वो ई टिकट भी इशू होगा और हमें फ़ाइन भी देना पड़ेगा, हमारा चालान होगा। उसकी वजह से लोगों के अंदर जो कंप्लायंस है with traffic rules and regulations, वो पहले से उसके अंदर बेहतरी आ रही है।
अच्छा, जैसे भी आप जिक्र कर रहे थे कि SafeCitiesAuthority का जो AI based system है, जिससे ये 19 violations आप बता रहे थे उस हवाले से, तो इन violations में फिर क्या चालान उनको इशू किए जाएंगे, उनके घरों में भिजवाए जाएंगे, जैसे ई चालान ऑलरेडी हो रहे हैं, तो ये भी क्या ई चालान ही होंगे जो उनके घरों में भिजवाए जाएंगे?
जी, ये बुनियादी तौर पे ई चालान ही हैं। इसके अंदर ये है कि जो मोटरसाइकिल या गाड़ी जो है वो ये वायलेशन करती है तो उसका चूँकि वो जो नंबर प्लेट है वो कैप्चर कर ली जाती है कैमरे के ज़रिए, तो उनके घर के ऊपर जो एड्रेस है उनका वहाँ पे ये चीज़ जो है वो चली जाती है और वहाँ पे जो है वो जो चालान है, जो टिकट है, वो उनके घर पे भिजवा दिया जाता है। वो बाई पोस्ट भी भिजवा सकते हैं आप, बाई ईमेल भी भिजवा सकते हैं। वो अभी सर्व किया जा रहा है और उसके बदले में फिर जो है वो उनको करना पड़ता है, अपना पे करना पड़ता है चालान।
सर, एक निज़ाम ओल्ड फैशन हो चुका है ट्रैफिक का और सर अब जदीद निज़ाम है, तो सर आप अगर कंपैरिजन करें, क्योंकि आप फेमिलियर होंगे दोनों निज़ामों के, क्योंकि सर जितना आप अपना एक सर्विस का दे चुके हैं इस फोर्स के अंदर, पुलिस के अंदर, तो सर आप क्या कंपैरिजन देखते हैं, किस हद तक बेहतरी आ चुकी है और इन फ्यूचर टेक्नोलॉजी की मदद से किस हद तक बेहतरी मज़ीद और आने के इम्कान है?
जी, इंसान ने जितनी भी तरक्की की है उसमें जो है वो जो नई इंटरवेंशंस होती हैं उनसे वो हमेशा इंसान की सहूलत के लिए इस्तेमाल होती हैं और होनी चाहिए। जो सरकारी इदारे हैं वो भी हमेशा उन टेक्नोलॉजी से हमेशा फ़ायदा उठाते हैं। आज के दौर के अंदर जितना हम देखें कि पॉपुलेशन ज़्यादा है, अब जो हमारे बड़े शहर हैं उनके अंदर ख़ास तौर पे आबादी के अंदर बहुत ज़्यादा इजाफ़ा हुआ है। फिर जो है वो लोग जैसे जैसे आसूदा हाल होते हैं तो ज़ाहिर है कि लोगों के पास गाड़ियाँ और मोटरसाइकिल जो है वो एक एक घर के अंदर कई कई जो है वो अवेलेबल होते हैं, जिसकी वजह से हमारी रोड्स के ऊपर रश बहुत ज़्यादा है और ट्रैफिक का वॉल्यूम बहुत है। इसको अगर हम ये समझें कि सिर्फ हम जो है वो जो पुराना हमारा निज़ाम था, जो रवायती पुलिसिंग थी, उसकी बुनियाद पे एक ट्रैफिक का एहलकार खड़ा होकर उसको अच्छी तरह से रेगुलेट कर सकता है, तो ये थोड़ा सा जो है वो अनरियलिस्टिक होगा। इसलिए टेक्नोलॉजी की जब तक हम मदद नहीं लेते और अपने इन ऑपरेशंस को टेक्नोलॉजी के ऊपर शिफ्ट नहीं करते और ख़ास तौर पे Artificial Intelligence से हम हेल्प नहीं लेते, तो हम इसलिए इफेक्टिवली अपने फंक्शंस को परफॉर्म नहीं कर पाएंगे। तो ये इसकी बहुत ज़्यादा अहमियत है। हमने इसको टाइमली रियलाइज़ किया है। SafeCity एक हमारा ऐसा प्लेटफॉर्म है कि जिसको हम इस मकसद के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं और बहुत सारे दीगर फंक्शंस के लिए भी SafeCity जिस तरह से पूरी पंजाब गवर्नमेंट की और गवर्नेंस को इम्प्रूव करने के लिए जिस तरह से हेल्प कर रहा है, तो ये इसके अंदर एक बड़ा अहसन इकदाम है।
अच्छा सर, हम जैसे आपने वही जिक्र किया कि घर ज़्यादा आबादी भी बढ़ती है, लोग पढ़ाई की तरफ भी हैं, लोगों को निकलना है, हर हमारे घर का एक पर्सन एक गाड़ी पे जा रहा है, एक अगर शख्स को कहीं जाना है वो अपनी अलग बाइक पे जा रहा है, तो अपनी जो हमारी प्राइवेट ट्रांसपोर्ट है उसकी बहुत बड़ी तादाद है। तो ये पब्लिक ट्रांसपोर्ट में क्या कुछ बेहतरी लाने की गुंजाइश है? Being a traffic police officer आप क्या समझते हैं, पब्लिक ट्रांसपोर्ट का उस तरह ज़्यादा इस्तेमाल क्यों नहीं किया जाता?
ये आपने बड़ी अहम जो है वो चीज़ की तरफ इशारा किया है। दुनिया के जितने भी तरक्की याफ्ता ममालिक हैं वहाँ पे इस बात को रियलाइज़ करके पब्लिक ट्रांसपोर्ट को प्रमोट किया जाता है। उसके मुख्तलिफ़ तरीके हैं। एक तो ये है कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट की फैसिलिटीज़ को बेहतर किया जाए और दूसरा ये है कि जो है वो जो शहर के कंजेस्टेड एरियाज़ हैं, जैसे फ़र्ज़ करें यहाँ लाहौर में अगर माल रोड के ऊपर जाना है या इस तरह का जो इनर सिटी का एरिया है वहाँ पे जाने के लिए इजाफ़ी टैक्सेस पे करने पड़ते हैं।
बेहतर बनाया जाता है।
जैसे आप अगर लंदन के बिल्कुल मेन स्ट्रीम के अंदर जो शहर के अंदर जाते हैं तो वहाँ के लिए आपको ग्रीन टैक्स अलग से पे करना पड़ता है।
उसका मकसद बुनियादी तौर पे यही है कि जितना आप जो वॉल्यूम ऑफ ट्रैफिक है उसको कम करेंगे तो उतना एक तो एनवायरमेंटल जो पॉल्यूशन है उसके अंदर आपको मदद मिलेगी, वो कम से कम होगी। शहर के अंदर जिस वक्त आपको पता है कि स्मोक और इस तरह के बहुत सारे इश्यूज़ अब हमारे लाहौर और दीगर जो अर्बन सेंटर्स हैं वहाँ पे शुरू हो गए हैं। उसका एक हल ये भी है कि हम जो है वो जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट है उसको इंक्रीज़ करें, ताकि एक बस के ऊपर अगर 40 लोग जा सकते हैं और उनके मुकाबले में 40 गाड़ियों पे एक एक बंदा जाएगा तो ऑब्वियसली जो उससे जो the amount of carbon emissions जो है उसके अंदर बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ेगा। तो इसलिए ज़रूरी है कि हम पब्लिक ट्रांसपोर्ट को एनकरेज करें और प्राइवेट ट्रांसपोर्ट का इस्तेमाल कम से कम करें।
डेफिनेटली। ठीक है,
सर, लास्ट में कोई आप पैगाम देना चाहें पब्लिक को तो प्लीज़ आप दे सकते हैं।
जी, पब्लिक के लिए मेरा यही पैगाम है कि जो है वो अब चूँकि SafeCity authorities की हेल्प से हमने Artificial Intelligence की बुनियाद के ऊपर ट्रैफिक की वायलेशंस के ऊपर एनफोर्समेंट शुरू कर दी है, तो चाहे आपको कोई ट्रैफिक एहलकार खड़ा हुआ नज़र आए या ना आए, कैमरे की आंख आपको ज़रूर देख रही होगी। इसलिए आप जो ट्रैफिक कवानीन हैं उनका मुकम्मल एहतराम करें, ये आपकी अपनी हिफाजत के लिए है ताकि जो है वो आपको किसी किस्म की परेशानी का सामना ना करना पड़े। बहुत शुक्रिया।
thank you so much, thank you very much sir. नाज़रीन, जिस तरह के सर ने बहुत डिटेल में आपको बताया कि क्या कितनी अहमियत है ट्रैफिक कवानीन पर अमल दरामद करने की, किस तरह से आपकी एक छोटी सी गलती किसी भी दूसरे पर्सन के लिए, किसी फैमिली के लिए कि बहुत बड़ा सानहे का बायस बन सकती है। और अब टेक्नोलॉजी का दौर है, हमारे तमाम कानून नाफिज करने वाले अदारे, स्पेशली ट्रैफिक भी इन AI based systems को इस्तेमाल कर रही है। पंजाब SafeCitiesAuthority का इसमें बहुत अहम किरदार है। तमाम अदारे अपना काम कर रहे हैं, लेकिन आपने भी एक अच्छा शहरी होने का सबूत देना है। ट्रैफिक कवानीन पर आपने अमल दरामद ज़रूर करना है। इसी बात पर लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक, आपने रहना हमारे साथ।
Welcome back नाज़रीन, गुड मॉर्निंग SafeCity में एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं और हमेशा की तरह हमारा बहुत ही दिलचस्प और अजीब segment, interesting and strange segment में हम आपको हाजिर हैं और बहुत ही अच्छी अच्छी और दिलचस्प और अजीब खबरें लेकर हमेशा की तरह।
बिल्कुल
तो आज हमारी पहली खबर ये है कि ताहिरा, बचपन में हम भी स्कूल जाते हुए यहाँ तक पहुँचे हैं, आप भी स्कूल गई होंगी, डायरेक्ट तो हम यहाँ नहीं पहुँच गए।
बिल्कुल ऐसे है।
तो स्कूल के साथ कुछ अच्छी यादें वाबस्ता होती हैं, कुछ बुरी यादें वाबस्ता होती हैं। लड़कियों की कुछ अच्छी यादें ज़्यादातर वाबस्ता होती हैं, वहाँ अच्छी यादें, लड़के बड़े नॉटी होते हैं, उनकी मुख्तलिफ़ किस्म की मिक्सअप यादें वाबस्ता होती हैं, अच्छी बुरी पिटाई भी ज़्यादा होती है।
लड़कियों के तो मेरे ख्याल है ज़्यादातर अच्छी यादें ही वाबस्ता होती हैं, पिटाई ज़्यादा होती है ना।
तो मैंने ये एक अपनी नौइयत में एक पहली दफ़ा ये ख़बर ऐसी पढ़ी है कि किसी एक बच्चे की एक ऐसी याद स्कूल के साथ वाबस्ता थी कि उसने स्कूल ही मिसमार कर दिया, मतलब स्कूल ही गिरा दिया उसने।
बच्चे ने गिरा दिया।
वो बच्चा बड़ा हो, बच्चे, ये रिपोर्ट ये है कि मतलब बच्चा था वो, उसका ये कहना था, अब वो टर्की का एक फेमस स्टार बन चुका है।
अच्छा, अच्छा।
तो उसने एक स्कूल को ख़रीद कर उसको गिरवा दिया और गिरवा कर उस स्कूल की पिक्चर उसने अपने इंस्टाग्राम हैंडल पे पोस्ट की, जिस पे सोशल मीडिया पे उसको काफ़ी तनकीद का सामना भी करना पड़ रहा है।
अच्छा, मतलब उसकी पुरानी यादें जो स्कूल से वाबस्ता थी वो अच्छी नहीं थी।
पुरानी यादें ये थी, वाबस्ता ये थी, उसकी जो यादें थी, उसकी यादें ये थी कि जब अक्सर ऐसा होता था कि उसको सबक याद नहीं होता था और सबक ना याद करने पे असातिज़ा उसको मारते थे और ये उसको बात बिल्कुल अच्छी नहीं लगती थी, दिल में दबा के रखी।
अच्छा। अच्छा, मतलब उन्होंने वो पुरानी यादें अपने दिल में दबा के रखी थी।
और जब उसके पास चार पैसे आए, जब वो फेमस हुआ, स्टार हुआ, तो उसने वही स्कूल खरीद कर उसको मसमार कर दिया, मतलब उसको गिरा दिया पूरे स्कूल को।
हम्म। स्टार हो गए, ज़ाहिर है अमीर हो गए। अच्छा, और फिर तसल्ली मिल गई।
और तसल्ली उसके दिल को सुकून सुकून ऐसे नहीं मिला, <laughs> सुकून मिला।
अच्छा।
और उसने बाकायदा ये पिक्चर अपने इंस्टाग्राम हैंडल पे शेयर की कि देखो मेरे साथ ये हुआ था, तो मैंने बदले में इस स्कूल के साथ वो किया है कि जो उन्होंने बचपन में मेरे साथ किया था, सबक ना याद करने में असातिज़ा ने यहाँ मुझे मारा था।
मतलब कि इससे हम ये किस हद तक चले जाते हैं।
कि लोग इंतकाम की हद तक कि क्या मतलब सोच सोच पे मुझे हैरानगी होती है लोगों की। देखें, इंसान की सोच ही उसको अजीम बनाती है और इंसान की सोच ही उसको कमतर बना देती है।
बिल्कुल ऐसे ही है।
आला ज़र्फ़ कम ज़र्फ़ इंसानों में यही फ़र्क है, सिर्फ सोच का फ़र्क है, क्योंकि इंसान सब सेम है, इंसान सेम है, उसकी सोच ही दूसरे को मुख्तलिफ बनाती है। सोच है ना कि अगर आपको सबक नहीं याद तो असातिज़ा ने अगर आपको मारा तो हमें मुझे भी मार पड़ी हुई है स्कूल के अंदर, लेकिन वो इसीलिए मारा, अगर पॉजिटिव थिंकिंग रखें दिमाग में अपनी तो पॉजिटिव तो नहीं, तनकीद का निशाना नहीं, this is not a waste।
चले खैर जुबैर, हम उनको तनकीद का निशाना नहीं बनाते, ये उनकी अपनी विश थी। लेकिन ये कि हाँ,
हम इस चीज़ को इंडोर्स नहीं कर रहे और ना ही हम इस चीज़ को इंडोर्स करेंगे अपने प्लेटफॉर्म से कि मेरी स्कूल से ये याद बुरी व्यवस्था है तो मैं स्कूल को नुकसान पहुंचाऊं, ये गलत बात है, ठीक है। तो हमें हर एक की सोच है। तो ये खबर मुझे मिली बड़ी इंटरेस्टिंग सी, तो मैं इस खबर को मैंने कहा अपने नाज़रीन हाज़रीन से शेयर करूँ। तो अगली खबर क्या है हमारे पास?
अगली खबर है जी, बिल्कुल अगली खबर है हमारी बरतानिया से। हम शेयर करते जाएं आपके साथ कि बरतानिया में एक खातून जिसके पास भेड़ें थीं, ज़ाहिर है उसके घर में बहुत सारी भेड़ें मौजूद थीं और आपस में काफ़ी लड़ाई झगड़ा करती थी। भेड़ों को अक्सर ये देखा जाता है कि वो सींगों से अपनी दूसरी साथी भेड़ों के साथ अक्सर अटैक भी कर देती हैं और आपको बड़ा केयरफुल रहना पड़ता है। तो उन्होंने इस तरह से एक सोशल मीडिया पे एक वीडियो देखी थी जिसमें उनको एक तरीका मिला था कि भेड़ों की लड़ाई कैसे ख़त्म की जाए और कैसे सुलह सफाई कराई जाए उन भेड़ों के दरमियान में सुलह सफाई कराई जाए।
भेड़ों के दरमियान सुलह सफाई, अच्छा।
तो उन्होंने वही तरीका इस्तेमाल किया और उसके बाद फिर उनका वो ज़ाहिर है उन्होंने इंटरव्यू भी दिया और बहुत सी जगहों पे उनका वो वायरल भी हुआ कि उन्होंने किया ये कि एक्स स्प्रे, आपको पता है बड़ी मशहूर स्प्रे है, बॉडी स्प्रे है, उसका इस्तेमाल किया उन्होंने भेड़ों के ऊपर, एटमॉस्फेयर पे किया, भेड़ों पे स्प्रे किया और वो एक ऐसा हार्मोनल चेंजेस, यानी कि इस तरह से उस भेड़ के अंदर चेंज आती है उस स्प्रे की बदौलत कि वो बहुत पुरसकून रहती हैं या शायद थोड़े नशे में रहती हैं या पुरसकून रहती हैं। और वो इतनी खुश हो गई इस बात से कि उन्होंने कहा कि ये फार्मूला is very helpful. और उन्होंने बाकियों को भी ये कहा है कि अगर आपके घर में ऐसी भेड़ें मौजूद हैं जो लड़ाई झगड़ा करती हैं, सारे जानवर हैं आपस में लड़ाई झगड़ा तो करते हैं, तो आप बॉडी स्प्रे का इस्तेमाल करें और उसके बाद जो है वो काफ़ी हद तक सुकून हो जाएगा और टेंशन से आप रिलीज़ हो जाएंगे। तो इस तरह से एक इनको उन्होंने कहीं देखा और उसको अप्लाई किया और वो बड़ा सक्सेसफुल रहा।
ज़रूरत ईजाद की माँ है, उन्होंने भी, उनको ज़रूरत थी और उन्होंने ये तरीका जो है उन्होंने ईजाद कर लिया।
बिल्कुल, और बड़ा ही अनोखा तरीका बॉडी स्प्रे के थ्रू इस्तेमाल किया, उसको फिर बड़ा सक्सेसफुल रहा और उन्होंने उसके बाद कहा कि आप भी अप्लाई कर सकते हैं। तो ये था जी हमारा आज का शो। उम्मीद करते हैं कि आपको बहुत मज़ा आया होगा, आपने खबरें सुन के भी बहुत इंजॉय किया होगा। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। हाँ, कमेंट करना आपने हमें नहीं भूलना। कहाँ कमेंट करना है, हमारा ट्विटर का अकाउंट है PSCA safe cities और हमारा फेसबुक का अकाउंट है पंजाब सेफ cities.
Punjab safe Cities.
बिल्कुल। और अब मुझे और ज़ुबैर को इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान।